बिग बॉस 16 के फिनाले वीक में घर में है टॉप 6 कंटेस्टेंट्स जिने पिछले वीक से राशन नहीं मिला बिग बॉस इनके लिए आखरी राशन टास्क लेके आते हैं जहां इन्हें एक दूसरे को इस घर में योगदान के मुताबिक रैंकिंग देनी होगी जिसका जितना योगदान होगा उसे उतना ही राशन मिलेगा जहां नंबर 6 कंटेस्टेंट को सबसे कम राशन और नंबर 1 को सबसे ज्यादा राशन दिया जाएगा इस टास्क में सबसे आखरी यानि के नंबर 6 पोजिशन के लिए शिव, निम्रित और ज्यादातर घर वाले शालीन का नाम लेते हैं शिव कहते हैं शालीन हमेशा कन्फ्यूज लगे और उनका कोई रियल साइट दिखा ही नहीं है ज़ा शालीन के मुताबिक सबसे कम योगदान निम्रित का रहा है काफी दिर बहस करने के बाद शालीन नंबर 6 की पोजिशन पे जाते हैं और फिर नंबर 5 के लिए ज्यादा तर कंटेस्टेंस निम्रित का नाम देते हैं अर्चना कहती है तुम पूरे दिन पुतले की तरह खड़ी रहती हो जिस पे निम्रित बोलती है अगर ऐसा ही होता तो मैं आज यहां नहीं होती फिर शिव भी 5 पोजिशन के लिए निम्रित का नाम लेते हैं जब निम्रित वहां जाके खड़ी हो जाती है और फिर चोथे नंबर पे जाने के लिए शालीन शिव का नाम देते हैं और कहते हैं उसकी खुद की बुद्धी और सोच इस शो में दिखाई ही नहीं दी जवाब में शिव कहते हैं ऐसा होता तो मैं यहां तक पहुचता ही नहीं कुछ लोग मेरे आगे हाथ जोड के आते रहे लेकिन मैं उन्हें हकालता रहा और फेक बोलता रहा जिसपे शालीन कहते हैं लेकिन मैं तो टॉप 6 में पहुच गया हूँ मुझे तुमारी दया और जान निम्रित कहते हैं रियलिटी शो में फेक चीजे करती है इसलिए अर्चना वहां होनी चाहिए जिस पर बढ़क के अर्चना कहते हैं मैं नमबर 4 पे नहीं बलकि नमबर 1 पे होनी चाहिए जिस पर MC stand भी चौक जाते हैं कि तू और नमबर 1 प्रियंका भी अर्चना पर बढ़कती है कि अपने आपको साबित करने के लिए दूसरों को बुखा मत मारो अर्चना कहती है मेरी इतनी मेहनत और मैं नमबर 4 पे कैसे निम्रित भी गुस्ते से कहती है ये राशन का सवाल है अर्चना खड़ी भी नहीं होती है और कहती है कि मैं अपने आपको गिरा के यह नहीं करूंगी विवर्ज ये टास्क पूरा होता है या रद ये तो एपिसोड में ही पता चलेगा लेकिन कमेंट करके बताए कि आपके मुताबिक नमबर 1 से लेके नमबर 6 पोजिशन पे कौन है वही मंड़े एपिसोड में हम देखेंगे जनता को घर में आते हुए ज हमें मिलेंगे इस सीजन के टॉप 5 कंटेस्टेंट्स जा कंफर्म टॉप 3 कंटेस्टेंट्स है शिव, प्रेयंका और स्टैन तो निम्रित अर्चना और शालीन में से किसका होगा मिडवीक एविक्षन प्लीज कमेंट यूर व्यूज